दोस्तों, लाइफ में ऐसे कई इंस्टेंस आते हैं कि हम हर तरफ से परिशानियों से घिर जाते हैं लेकिन क्या करें? ऐसे समय पे उमीद छोड़ दें? क्या ऐसे समय पे जीना छोड़ दें? क्या ऐसे समय पे कुछ मेहनत करके परिशानियों से लड़ना छोड़ दें? लेकिन अचानक से बिजली गड़ती है और उस जंगल में आग पकड़ लेती है बहुत बड़ी आग भीशन आग रहती है जिससे उस हेड़ी का घर तभा हो जाता है हेड़ी अपनी जान बचाते हुए भागती है हेड़ी घबरा जाती है क्योंकि उसके पेट में बच्चा था और उसको वो अपने घर में जर्म देने वाली थी लेकिन उसका घर उसका जंगल पूरा आग की लप्टो में आ चुका था बहुत देर दोड़ने के बाद उसको प्यास लगती है पास में एक तलाब था वो तलाब के पास जाती है तलाब में पानी पीई रही थी कि उसने प पीछे पलट के देखा तो एक शिकारी था और वो तीर बान लेके हिन्डी की तरफ घात लाग बैठा हुआ था हिन्डी घबरा गई कि पहले तो मेरे पेट में बच्चा है मेरा घर आग में जल चुका है मेरा जंगल तभा हो चुका है लेकिन अब शिकारी मुझे मारने वा उसका शिकार करने वाला है हिन्डी को समझ में नहीं आया पीछे जंगल खतम घर खतम एक तरफ शेर बैठा है शिकार करने के लिए और दूसरी तरफ तीर बान लिए गात लगा कर एक शिकारी खड़ा हुआ है अब सामने बचती है नदी अब नदी में कूद नहीं सकते क्य करमच भी है मतलब हर तरफ मौत ही मौत क्या करे अब करना क्या चाहिए दोस्तों आप भी अपने लाइफ में कई बार परेशानियों से घिर जाते हैं कई बार कुछ सॉलूशन नहीं मिलता रातों की नीदे उड़ जाती है उस समय क्या करना चाहिए उस समय वही करना जो इस कहानी में हिर्णी ने किया हिर्णी ने सोचा अब परिशानिया तो हर तरफ है ही हिर्णी ने हसते हुए मुस्कुराते हुए पानी पीना शुरू किया हिर्णी ने पानी पीना शुरू किया शिकारी ने अपना तीर हिर्णी की दरफ तान दिया निशाना साथ लिया अब वो मार नहीं वाला था, और उत्रे में शेर भी हिर्णी की दरफ कूद गया, धेल सारी परिशानिया थी, लेकिन इश्वर देख रहा था, इश्वर ने हिर्णी और हिर्णी के बच्चे की जान बचाने के लिए बिजली जोर से कड़का दी, जैसे ही बिजली जोर से चमक पिर हिर्णी को छोड़कर शिकारी के तरफ दोड़ गया इश्वर महान है इश्वर ने बिजली के साथ साथ पानी बरसा दिया जिस जंगल में आग लगी थी उस जंगल की आग बच गई हिर्णी के चारो तरफ मौत थी लेकिन वो भी बच गई इसलिए कहा जाता है दोस्तों जब आपके चारो तरफ परिशानिया हो तब आपको शान्त होकर उसका सॉलूशन निकालना चाहिए ना कि घबराना चाहिए लोग अकसर परिशानियों से लड़ने की जगा परिशानियों के सामने हतियार डाल देते हैं दोस्तों याद रखिएगा आप शान्त दिमाग में decision ले पाएंगे और आपकी जब तक हार नहीं होगी जब तक आप खुद नहीं मान लेते हमेशे एक बात दिमाग में रखिए परिस्तितियां कितिनी भी कठोर क्यों ना हो परिस्तितियों से ज़ादा मजबूत आपका determination होता है so next time if you face any problem if you face any difficult situation stay calm stay focused you will surely find solution thank you very much जय हैं झाल झाल